Welcome दोस्तों, हमारे चैनल आओ सीखो कुछ में आपका स्वागत है। Doston aaj ki video में डिस्कस करने वाले हैं कि आप विदेश में यात्रा करना चाहते हैं तो आपको पता ही होगा कि अभी कोविन का इंटरनेशनल सर्टिफिकेट आपको अपने पासवर्ड के साथ आपको देना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, आप अपना इंटरनेशनल कोविन का इंटरनेशनल सर्टिफिकेट आप किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं वो भी अपने मोबाइल के थ्रू, वो आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के क्रोम पर आ जाइएगा। क्रोम में आने के बाद आप यहाँ पर सर्च कीजिएगा CoWIN dot gov dot in लिख के, या सर्च करने के बाद आपको जो फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा कोविन का, तो इसे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन होगा। जो ऊपर साइड में आपको यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, जैसे में आपको दिख रहा होगा रजिस्टर एंड साइन इन का, तो इसे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह का पेज ओपन होगा जिसमें आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल रहा है एंटर your mobile number. मतलब देखिए दोस्तों, आप कोविन का वैक्सीन लेने गए होंगे तो आपको अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, तो उस टाइम जिस मोबाइल नंबर से आपने रजिस्ट्रेशन करवाए थे वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। उसके बाद नीचे साइड में आपको यहाँ पे गेट ओटीपी का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो इसे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, जो मोबाइल नंबर आपने दिया है वह मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा जिसे आपको यहाँ पे डाल देना है। तो देखिए दोस्तों, मेरा यहाँ पे ओटीपी आ चुका है और मैं यह ओटीपी को यहाँ पे डाल दिया हूँ। उसके बाद नीचे साइड में आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो इसे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपका पूरा डिटेल यहाँ पे शो करेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका नाम शो करेगा, रेफरेंस आईडी को शो करेगा, उसके बाद सिक्योरिटी कोड आपको यहाँ पे शो कर रहा है, उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ भी शो कर रहा है। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे फोटो आईडी में आपका पासपोर्ट भी यहाँ पे दिया हुआ है। आप आधार कार्ड से भी लॉगिन किए होगे तो आधार कार्ड भी यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका सारा यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे नीचे साइड में मेरा यहाँ पे ग्रीन में आपको first dose and second dose यहाँ पे दिखा रहा होगा। तो देखिए दोस्तों, इसका मतलब है कि मैंने कोविन का दोनों डोज को कंप्लीट कर लिया हूँ। कंप्लीट करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे नीचे साइड में आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पे इंटरनेशनल ट्रैवल सर्टिफिकेट को आपको यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल रहा है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको नॉर्मल सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है जिसमें इंडिया में ही वैलिड रहता है, तो उसे आपको इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है जिसमें आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिल रहा है। लेकिन आपको इंटरनेशनल सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है तो इसे आपको यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन आपको मिलेगा तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे नीचे साइड में आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल गया, तो इसे आप डाउनलोड में क्लिक कर दीजिएगा। डाउनलोड में क्लिक करने के बाद यह डाउनलोड हो जाएगा, जो आपके मोबाइल के फाइल में चला जाएगा। तो उसे आप यहाँ पे ओपन करके देख सकते हैं और उसे आप अपने ट्रैवल लाइसेंस में जाके दे सकते हैं, जिसमें आपको विदेश यात्रा करने के टाइम आपको मदद करेगा। यहाँ पे मैं एक बात बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि आपने पहले ही पासवर्ड से यहाँ पे लॉगिन नहीं किया होगा, मतलब आपका पासपोर्ट से लॉगिन नहीं किया होगा, आप आधार से लॉगिन किए होंगे, तो आपको यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, मतलब यहाँ इंटरनेशनल ट्रैवल लाइसेंस में, तो इसमें क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे अपना अपना इंटरनेशनल पासपोर्ट आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा, जिसका एंटर मतलब पासपोर्ट को आईडी नंबर जो होता है वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। डालने के बाद ही यह वेरीफाई होगा। वेरीफाई होने के बाद आपको इंटरनेशनल कोरोना का वैक्सीन का सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का ऑप्शन आपको मिलेगा।